शाहरुख खान ने पठान के साथ बड़े पर्दे पर जबरदस्त वापसी की है। जीरो की रिलीज के चार साल किंग खान का ये कमबैक बॉक्स ऑफिस पर कमाई का तूफान लेकर आया है। फिल्म ने 38 दिनों में सिर्फ देश में हिंदी वर्जन से 506 करोड़ रुपए का नेट कलेक्शन किया है, जबकि वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन एक करोड़ रुपए पहुंच चुका है। वह सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनी पठान ने सारे पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। अब फिल्म की रिलीज को एक महीने से अधिक वक्त बीत चुका है और हर किसी को इंतजार है कि ये फिल्म सिनेमाघरों के बाद अब ओटीटी पर कब रिलीज होगी। हालांकि मेकर्स की तरफ से अभी इस पर कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन ओटीटी की दुनिया में फिल्म की रिलीज को लेकर नई जानकारी सामने आ गई है। यशराज फिल्म्स के बैनर तले बनी स्पाई एक्शन फिल्म पठान में शाहरुख खान के साथ दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम भी हैं, जबकि फिल्म में सलमान खान का धमाकेदार कैमियो है। सिनेमाघरों में पठान की रिलीज शाहरुख खान के फैंस के लिए किसी त्यौहार की तरह रहा। 25 जनवरी को ये फिल्म थिएटर में रिलीज हुई थी। वहीं पठान अभी भी सिनेमाघरों में कमाई कर रही है। ऐसे में मेकर्स जाहिर तौर पर पहले बॉक्स ऑफिस पर अधिक से अधिक कमाई करने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये तय है कि ये फिल्म अमेजॉन प्राइम वीडियो पर रिलीज होगी। बताया जाता है कि ओटीटी प्लेटफॉर्म से मेकर्स की 100 करोड़ रुपए की डील हुई है और ये फिल्म 25 अप्रैल को ओटीटी प्लेटफॉर्म प्राइम वीडियो पर स्ट्रीम की जाएगी। अमेजॉन प्राइम वीडियो पर पठान देखने के लिए आपको इसका सब्सक्रिप्शन लेना होगा। इसके लिए एक हज़ार चार सौ निन्यानवे प्रति साल का प्लान है। आप चाहे तो एक सौ उनचासी रुपये का मंथली सब्सक्रिप्शन भी लेकर फिल्म देख सकते हैं। वैसे क्या आप भी चाहते हैं कि ओटीटी पर ये फिल्म जल्दी अब पठान रिलीज हो, तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। फिलहाल एंटरटेनमेंट की ऐसे ही मजेदार खबरों के लिए बने रहें janhittimes के साथ।